ल्यूमन किसका मात्रक है? इसका जवाब सुन लीजिए फटाफट वैदेही मिश्रा से, बातें बाद में।
इसका राइट आंसर है ज्योति फ्लक्स।
ज्योति फ्लक्स का साइंस के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला सवाल, मात्रकों की अंतरराष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई थी? जवाब सुनिए।
इसका राइट आंसर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी।
सन 1971 सही जवाब। अगला सवाल, एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है?
इसका राइट आंसर है डायोप्टर।
डायोप्टर सही जवाब। अगला सवाल देखिए जल्दी से, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं में क्या होता है?
इसका राइट आंसर है की चाल बढ़ जाएगी।
चाल बढ़ जाएगी। चलिए अगला सवाल देखते हैं फटाफट, इनमें से कौन उष्मा का मात्रक नहीं है? इसका जवाब बताना है। साइंस के बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें नोट करिए।
इसका राइट आंसर है डिग्री सेल्सियस।
डिग्री सेल्सियस। सवाल सुनिए, जिनका जवाब पता है कमेंट में लिखिएगा। पराश्रव्य तरंगे व ध्वनि तरंगे हैं जिनकी आवृत्ति, ऑप्शन सही क्या है?
इसका राइट आंसर है बीस किलो हर्ट्ज से अधिक है।
20 किलो हर्ट्ज से अधिक। अगला सवाल फटाफट देखिए, ध्वनि का तत्व किस पर निर्भर करता है? सही जवाब बताइए।
इसका राइट आंसर है आवृत्ति।
आवृत्ति पर। चलिए अगला सवाल जल्दी से देख लीजिए, प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था?
इसका राइट आंसर हाइगेंस के द्वारा।
सही जवाब आपको पता लग गया। कमेंट में लिखिए जो जवाब आपको पता है। चलिए देखिए, प्रकाश का विद्युत का प्रभाव प्रतिपादन किसने किया? बहुत आसान सवाल है, जवाब पता है तो कमेंट में लिखे, नहीं तो सुनिए वैदेही मिश्रा से।
इसका राइट आंसर आइंस्टीन।
आइंस्टीन ने। चलिए अगला सवाल देखते हैं, बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व से बना होता है? सही ऑप्शन कमेंट में लिखिए,
इसका राइट आंसर है टंगस्टन।
यानी ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला सवाल फटाफट देखिए, परमाणु के नाभिक का क्या आकार होता है? ऑप्शन कौन सा सही है?
ऑप्शन डी दस की पावर माइनस पंद्रह एम।
ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। अगला सवाल देखिए, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है, जबकि वायु क्या है? वायु निम्नलिखित में से मिश्रण है। ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, कौन सी धातु विद्युत की कुचालक है? सही जवाब आपको वैदेही मिश्रा बताएंगी, सुनिए।
इसका राइट आंसर है लेड।
लेड सही जवाब। अगला सवाल देखिए, एक एंगस्ट्रॉम में कितने मीटर होते हैं? ऑप्शन ए इसका सही जवाब है, दस की पावर माइनस दस मीटर। चलिए अगला सवाल देखते हैं, एक प्रकाश वर्ष की दूरी कितनी होती है?
इसका राइट आंसर है नौ पॉइंट छियालीस गुणे दस पावर बारह किलोमीटर।
चलिए अगला सवाल फटाफट देखते हैं, सुपर कंडक्टर की चालकता कितनी होती है? इसका सही ऑप्शन कमेंट में लिखिए,
इसका राइट आंसर है असीमित।
यानी ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला सवाल फटाफट देखिए, पहले तापयनिक वाल्व का आविष्कार किसने किया था? चलिए सही जवाब सुनिए।
इसका राइट आंसर है सी जे ए फ्लेमिंग ने।
जे ए फ्लेमिंग ने। चलिए अगला सवाल देखते हैं फटाफट, स्थायी चुंबक जिस पदार्थ का बना होता है वह क्या होता है? सही जवाब।
इसका राइट आंसर है फेरोमैग्नेटिक।
चलिए अगला सवाल देख लेते हैं फटाफट। अगला सवाल है, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है?
बहुत इजी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जवाब बताइए।
इसका राइट आंसर है गॉस।
गॉस सही जवाब। अगला सवाल फटाफट देखिए, बिजली के बल्ब से हवा पूरी तरह से क्यों निकाल दी जाती है?
इसका राइट आंसर है टंगस्टन तंतु के उपचयन को रोकने के लिए।
टंगस्टन तंतु के उपचयन को रोकने के लिए। इजी लैंग्वेज में आपको बाद में समझा देंगे। अभी सवाल देखिए, जेम्स चैडविक ने निम्नलिखित में से किसकी खोज की थी? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, जवाब लिखिए।
न्यूट्रॉन की।
न्यूट्रॉन की। चलिए अगला सवाल फटाफट देख लीजिए, रेडियो धर्मिता की खोज किसने की थी? सारे ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, जवाब सुनिए।
इसका राइट आंसर है हेनरी बेकवेरेल।
चलिए अगला सवाल फटाफट देख लेते हैं। अगला सवाल है, रेडियोधर्मी तत्व किसका उत्सर्जन करती है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर।
अल्फा बीटा तथा गामा विकिरण।
अल्फा, बीटा और गामा विकिरण सही जवाब। अगला सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पर, हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को क्या कहते हैं? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है,
इसका राइट आंसर है ट्राइटियम।
यानी विकल्प डी आपका सही है। अगला सवाल देखिए, आयनों से बने यौगिक का सामान्य नाम क्या है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है।
ऑप्शन ए वैद्युत संयोजक।
वैद्युत संयोजक सही जवाब है। अगला सवाल फटाफट देखिए, ऑक्सीकरण वह प्रक्रिया है जिससे तत्व की संयोजकता निम्नलिखित विकल्प में से कौन सा सही है?
इसका राइट आंसर संयोजकता बढ़ जाती है।
यानी विकल्प बी आपका सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, सभी अम्ल जल में घुलकर क्या प्रदान करते हैं? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है।
इसका राइट आंसर H plus ion.
चलिए अगला सवाल फटाफट देख लेते हैं, गैसों के विसरण का नियम किसने प्रतिपादित किया था?
इसका राइट आंसर है ग्राहम।
ग्राहम सही जवाब है। अगला सवाल देख लीजिए, उत्प्रेरक की खोज किसने की थी? इसका जवाब आपको बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए जवाब सुनिए।
इसका राइट आंसर है बर्जीलियस।
बर्जीलियस ने खोज की उत्प्रेरक की। अगला सवाल, जल गैस किसका संयोजन है?
इसका राइट आंसर है सी ओ और एच टू।
सीओ और H2 सही जवाब। चलिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए, जुड़े रहिए आरजेएम शिक्षा के साथ। धन्यवाद।